और आपको दादे प्रधान मंतरी नरेंद्र मुदी ने आतंकवाद और उसकी पैरिवी करने वालों के खलाफ आज गलोबल युद्ध का एलान कर दिया आज जो प्रधान मंतरी का बयान आया है वो आपको सुनना चाहिए और ये बयान तब आया है जब दुनिया आतंकवाद का धंश झेल रही है और इसराइल पर सबसे बड़ा आतंकवादी हमला हुआ है उस पीच प्रधान मंतरी नरेंद्र मुदी ने क्या का है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने इसराइल पर हमास के हमलों के बाद छीड़े जंग के बीच दुनिया को आतंक वाद पर फिर से कड़ी चेताब ने दी हमास के हमले पर जश्न मनाने वाले और हमास के हम दर्दों पर भी ये समभ़ता पहली बार प्रधान मंतरी का परोक्ष हमला था इंडिरेक्ट अटैक और प्रधान मंतरी का डिरेक्ट मैसेज शायद उनके लिए भी है जो मानवता और विक्टिम काड के नाम पर आतंकवाद औ और बैड टेरर के बीच एक लकीर खीशते हैं आतंकवाद का बटवारा करने वालों पर मोधी साइड उन्हों ने काया कि दुनिया के देश आज भी आतंकवाद की परिभाशा तै नहीं कर सके हैं आम सहमत्ती की इस कमी का फाइदा आतंकवाद के सौधागर उठा रहे हैं और उनको एक्सपोस किया फटका लगाई जिनके लिए आतंकवाद अभी भी गुड टेरर और बैड टेरर की पॉलिसी पर बटा हुआ है अभी कुछ लोग है जो कह रहें कि हमास के लोग तो स्वतंतरता सेनानी हैं जो लोग आतंकवाद के नाम पर डबल गेम खेल रहे हैं उनको लेकर आश्प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने क्या का है एक एक सब्सक्राइब को ज्यान से सुगेगा संसत के नए भवन के पास ही आपको भारत की पुरानी संसत भी दिखाई देगी करिब 20 साल पहले आतंकवादियों ने हमारी संसत को भी निशाना बनाया था टररिजम दुनिया के लिए कितनी बड़ी चुनोती है कि टररिजम चाहे कहीं भी होता है किसी भी कारण से लेकिन वह मानवतां के विरुद्ध होता है ऐसे मैं कि टररिजम को लेकर हम सभी को लगातार स्वक्ति बरतनी ही होगी टर्रजम की परिभाशा को लेकर आम सहमती ना बन पाड़ा ये बहुत दूखद है आज भी युनाइटेड नेशन्स में इंटरनेशनल कन्वेंशन अन कॉंबेंटिंग टर्रजम कॉंसेंस का इंतजार कर रहा है दुनिया के इसी रवेये का फाइदा मानवता के दुश्मन उठा रहे हैं मानवता के सामने जो बड़ी चुनोतियां है उनका समाधान एक बटी हुई दुनिया नहीं दे सकती यह शांती और भाईचारे का समय है सांत मिलकर चलने का समय है सांत आगे बढ़ने